हेलो, HTML सीखने से पहले हम यहाँ पे HTML की introduction के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले introduction टू HTML। तो यहाँ पे ये HTML की introduction दी गई है। HTML एक hyper text markup language है जो वेब पेज क्रिएट करने के लिए यूज़ की जाती है। HTML टिम बर्नर्स ली के द्वारा क्रिएट की गई थी। HTML एक प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट लैंग्वेज है जिसका इस्तेमाल किसी भी प्लेटफॉर्म में किया जा सकता है, जैसे विंडो, लाइनक्स, मैकिंटोश इत्यादि। इसके बाद HTML का इस्तेमाल कर वेब पेज बनाना बहुत ही आसान है। इसके लिए आपको चाहिए दो चीज़। पहला है एक साधारण text editor जैसे कि नोटपैड जिसमें HTML का कोड लिखा जाता है, और दूसरा चाहिए एक ब्राउज़र जैसे Internet Explorer, Google Chrome, Mozilla Firefox आदि, जिसमें आपके वेबसाइट को पहचान मिलती है और जिसे इंटरनेट यूज़र देख सकते हैं। तो यहाँ पे हमें एक text editor चाहिए। ये नोटपैड जो है ये विंडो के साथ आता है, इसको हम यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा और भी text editor हम यूज़ कर सकते हैं। और एक हमें ब्राउज़र चाहिए जो कि इंटरनेट एक्सप्लोरर है, ये विंडो के साथ आता है, इसको भी हम यूज़ कर सकते हैं। या हम इसके अलावा और भी ब्राउज़र यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं जैसे गूगल क्रोम, मोजिला फायरफॉक्स आदि। HTML के विभिन्न टैग को यूज़ करते हुए आप webpages क्रिएट करते हैं और उसमें विभिन्न एलिमेंट जैसे कि images, audio, video, tables, list, links और टेक्स्ट आदि ऐड करते हैं। HTML कोड को लिख लेने के बाद डॉक्यूमेंट को सेव करना होता है। उसको सेव करने के लिए HTML फाइल के नेम के साथ .htm या फिर .html लिखना ज़रूरी है, तभी वो आपके HTML डॉक्यूमेंट को आपके ब्राउज़र में दिखाएगा, वरना नहीं। अगर सपोज करो हमने फाइल का नेम लिख दिया है और हमने यहाँ पे ये HTML की extention नहीं लगाई हुई है सेव करने के लिए, जैसे .htm या फिर .html, तो ये फाइल जो है HTML में सेव नहीं होगी। तो इसके लिए हमें फाइल नेम के साथ .htm या फिर .html लिखना ज़रूरी है, तभी हमारे HTML डॉक्यूमेंट को ब्राउज़र में दिखाएगा। सेव कर लेने के बाद आपको अपना HTML डॉक्यूमेंट देखने के लिए ब्राउज़र को खोलना होगा। वो ब्राउज़र आपके HTML फाइल को रीड करेगा और आपके सही तरीके से लिखे हुए कोड को ट्रांसलेट कर सही रूप से आपके वेबसाइट को दिखाएगा, जैसे आपने कोड लिखते वक्त सोचा होगा।
आपका web browser HTML tag को वेबसाइट में नहीं दिखाता, बल्कि आपके डॉक्यूमेंट को सही तरीके से देखने के लिए उन टैग का इस्तेमाल करता है। इसके बाद है वेब डिज़ाइनिंग के क्षेत्र में सीखी और सिखाई जाने वाली HTML सबसे पहली लैंग्वेज होती है। HTML के साथ CSS का भी प्रयोग किया जाता है, जो वेब पेज को और भी बेहतर डिज़ाइन करने के लिए यूज़ की जाती है। HTML के साथ जावास्क्रिप्ट के प्रयोग से वेब पेज में लॉजिक ऐड किया जाता है और उन्हें डायनामिक बनाया जाता है। HTML छोटे छोटे कोड की सीरीज से बनता है, जिसको हम नोटपैड में लिखते हैं। इन छोटे कोड्स को tags कहते हैं। HTML tags browser को बताता है कि उस टैग के अंदर लिखे गए एलिमेंट्स को वेबसाइट में कैसे और कहाँ दिखाया जाए। अब तक HTML के बहुत से वर्जन इंडस्ट्री में आ चुके हैं। तो सबसे पहला वर्जन है HTML 1.0, ये HTML का पहला वर्जन था। इसके बाद आया HTML 2.0, इसके बाद आया HTML 3.0, इसके बाद आया HTML 3.2, इसके बाद आया HTML 4.01, इसके बाद आया HTML 5.0 और इसके बाद नए नए वर्जन यहाँ पे आ रहे हैं। तो इस वीडियो में हमने HTML की introduction के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel.